जब renewable energy की बात होती है तो बहुत सारे renewable एनर्जीज का नाम आता है, उनमें से wind energy भी एक है। Wind energy अगर हम इंडिया के रेफरेंस में बात करें तो एक अच्छा खासा पोटेंशियल है। और क्यों है इसके पीछे कारण अगर हम करें तो इंडिया की अपनी ज्योग्राफिकल फीचर्स जो है, यानी जो भौगोलिक जो रीज़न, जो अवस्थाएं बोली जाती हैं, जो स्थितियां जो बोली जाती हैं, that means I can tell you like geographical characteristics of India. और वैसे भी अगर हम बात करें तो इंटरनेशनल लेवल पे बहुत सारे प्रेशर्स हैं। अभी आप ज़ीरो एमिशन की बात सुनते हैं, अभी आप नेट न्यूट्रलिटी की बात सुनते हैं, <clears throat> जहाँ पर सॉरी ये कार्बन एमिशन न्यूट्रल की बात करते हैं, कार्बन न्यूट्रल की बात करते हैं, ज़ीरो एमिशन की बात करते हैं। सो ये कार्बन न्यूट्रल ज़ीरो एमिशंस यानी कहीं ना कहीं हम कोल को कम करने की बात कर रहे हैं। तो अगर जब हम कोल को कम करेंगे तो कोई ना कोई अल्टरनेटिव चाहिए ना, तो उन्हीं अल्टरनेटिव में कहीं ना कहीं सोलर, कहीं ना कहीं विंड, कहीं ना कहीं जियोथर्मल, कहीं ना कहीं बायोमास, ये सब आते हैं। इन्हीं में से एक कंसेप्ट आता है wind energy. ओके, इन्हीं में से कंसेप्ट आता है wind energy. सो वो wind energy किस तरीके से यूज़ में लाते हैं, किस तरीके के विंड टरबाइन होते हैं, उनमें ऐसा कौन सी टेक्नोलॉजी होती है जिसकी मदद से हम इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन करते हैं, वो सारा का सारा प्रोसीजर शुरू से लेकर मैं आपको चलता हूँ। और कुछ ऐसे एग्जाम्स भी हैं, इवन UPSC के अंदर, जैसे एमपीपीएससी वगैरह के सिलेबस में आप देखो तो wind energy आपके पेपर में एज अ मेंस में भी क्वेश्चन है। I am not telling for UPSC और MPPSC, even other examinations also. और वैसे भी इवन जब आप renewable energy की बात करते हैं तो इंडिया में wind energy का भी एक अच्छा खासा पोटेंशियल है। अब ये wind energy जो इंडिया में अच्छा खासा पोटेंशियल है, इसकी मैकेनिज्म क्या है, किस तरीके से हम विंड को यूज़ करते हैं फॉर पावर जनरेशन्स, ओके, इसकी बात करेंगे। और इंडिया में कहाँ कहाँ किस तरीके से क्या wind energy पोटेंशियल है, ओके, कौन कौन से स्टेट्स हैं जहाँ रैंकिंग्स हैं, ओके, और प्लस इंडिया का क्या फ्यूचर है wind energy को लेकर, इन सब पे छोटी छोटी सी डिस्कशन करने वाले हैं। ये टॉपिक एक एवरग्रीन टॉपिक है। और अभी जो हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं श्री नरेंद्र मोदी जी, उनका जो कोप ट्वेंटी सिक्स की जो मीटिंग है, इवन ग्लासगो में जो सम्मेलन हुआ है, उसमें उन्होंने जो बातें की हैं, जिनमें उन्होंने renewable energy के टारगेट को 500 गीगावाट करने की बात की है, 500 गीगावाट बाय 2030। सो ये कहीं ना कहीं 2030 तक 500 गीगावाट अगर हम renewable energy की बात कर रहे हैं तो renewable energy में ही एक कंट्रीब्यूशन हमारी wind energy का भी होता है।
सो इस हिसाब से अगर हम बात करें तो इंडिया में wind energy और भी इंपॉर्टेंट हो जाती है। ये कहीं ना कहीं हमारे जो, हमारे जो ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर हैं, he is also, he is also working a lot, even he has also, uh, even lot of, uh, कह लो कि energetic even in the reference of the renewable energy sources कि हमारे इंडिया में renewable energy sources भी बढ़ने चाहिए। ओके, तो चलिए दोस्त शुरुआत करते हैं इस पूरे के पूरे लेक्चर में wind energy में। एक माहौल आपको wind energy का मैंने बना दिया है और ये भी बता दिया है, इस wind energy को मैंने इन्वायरमेंट सम्मेलन से भी जोड़ दिया है। ग्लासगो का जो सम्मेलन है, जो मोदी जी का स्टेटमेंट है, वो सारी बातें मैंने आपको जोड़कर अब एक इंटीग्रेटेड अप्रोच के साथ मैं आपको wind energy शुरू करता हूँ। लेकिन अब आपके डायमेंशंस खुल चुके हैं wind energy को समझने के लिए। Okay, so now let us start with the wind energy. And in the beginning of the lecture, I would like to introduce myself. मेरा नाम Dr. Ravi Agrahari है। I am taking your classes for science and tech and environment. I have in this UPSC field from last 18 years, 1000 plus selections in civil service examinations. I have written two books on science, tech, environment, and even I teach these two subjects only. उन्हीं के जो स्टैटिक हैं, उन्हीं के जो डायनेमिक पार्ट्स हैं और प्लस उन्हीं के जो करंट अफेयर्स हैं, वो सारे के सारे लेक्चर्स मैं आपको अनअकैडमी पर लेता हूँ, प्लस सेशन में, स्पेशल सेशन में और प्लस स्पेशल क्लासेस के अलावा यूट्यूब सेशन पर भी। सो, जैसा भी आपने मुझे प्यार दिया इतने कम समय में, उम्मीद करता हूँ आगे भी आप देते रहेंगे और आगे भी और अच्छे अच्छे वीडियोस, नए नए लेक्चर्स आपको बनाते, बनाता मैं रहूँगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। ये मेरा टेलीग्राम चैनल है जो T dot M E oblique Ravi U P S C underscore Unacademy से आप ये आप इस टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और सबसे पहली बात, आप यहाँ से जितने भी पीडीएफ होते हैं आप ले सकते हैं। इवन जो वीडियो लेक्चर्स मेरे होते हैं उनके भी लिंक्स मैं यहाँ पे शेयर कर देता हूँ। So stay tune with me on this Telegram, Ravi U P S C underscore Unacademy, ये आपके लिए काफ़ी बेहतर होगा। अनअकैडमी पर जो मेरा प्रोफाइल है, जहाँ पर मेरी क्लासेस मिल जाती हैं प्लस पर जो कि पेड है, स्पेशल क्लासेस जो कि निःशुल्क हैं, और इसके साथ साथ कुछ और भी क्लासेस हैं जो आपको वहाँ मैं देता रहता हूँ। तो कंप्लीट इंटीग्रेटेड स्टडीज़, ओके, जो प्रिपरेशंस होती हैं साइंस एंड एनवायरनमेंट में, वो मैं आपको पूरी ही पूरी देता हूँ। ये मेरा कोड है रवि UPSC. जब भी you are going to join a course, any of the courses of general studies and all, if you use the Ravi UPSC as a, a code, so you will get the extra discount at 10% in your fees. It's a total, uh, all the experienced faculties of civil service examination at one place, at under one roof, and that you people know very well, high experience and well trained, and you know long and long days from the long guys, they're already connecting with your people. और ये सब आप जानते हैं, ये सब एक ही प्लेटफॉर्म पर आपको मिल जाते हैं in your live sessions. So stay tuned with Unacademy with all the you know uh, verifying educators, experienced faculties from long and long years, guys. They will be really very beneficial to all of you. <clears throat> आज का जो टॉपिक है वो Science & Technology में जो जुड़ा है उसका पूरा का पूरा कंसेप्ट है। कुछ टेक्निकल बातें भी होंगी, कुछ फैक्चुअल डेटा भी होगा और कुछ दूरदर्शी बातें भी होंगी, जहां पर मैं फ्यूचर को भी wind energy के साथ जोड़ूंगा। फाइन, तो चलिए बात करते हैं। Wind energy पूरा टॉपिक है, working mechanism and its potential. Okay, working mechanism on its potential. तो ये कैसे काम करता है, इसका क्या पोटेंशियल है, देखते हैं। पहले तो आप मुझे ये बताओ कि आप से कितने बच्चों ने, कितने बच्चों ने अपनी लाइफ में विंड टरबाइन देखा है? नीचे जरूर लिखना। और जब देखा है तो आपका अनुभव कैसा रहा है, यही बताना। और दूसरी चीज़ ये बताना कि मुझे जो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, अच्छा ये आपने रियल में देखा है या कहीं फोटोग्राफ में देखा है? <laughs> You people have literally seen it in the reality या इसको फोटो डोबे कहीं देख लिया है, कहीं लगा हुआ सर वो मैं वो डी डी एल जे देख रहा था, उसमें वो शाहरुख खान चल रहा था गाड़ियों से, तो अगल बगल विंड टरबाइंस भी थे सर। मतलब इस तरीके से तो नहीं देखा है ना। चलिए, पर हो सकता है कि शायद आपने इसी तरीके से देखा हो, क्योंकि विंड टरबाइंस कुछ एरियाज में ही आपको इंडिया में मिलते हैं। चलिए एक बात और मैं आपसे पूछूंगा, जब आप विंड टरबाइंस देखे हो तो मुझे बताना, विंड टरबाइंस में जो है ना, जो होता है वो पंखा जो होता है, okay, that I am telling you as a wind turbine, technical भाषा में, देसी भाषा में हम पंखा बोल सकते हैं, okay. So that fan those are moving guys, उसकी स्पीड क्या होती है और दूसरी दूसरी साइज कितनी होती है? तो आप कह सकते हो सर बहुत बड़ा होता है, ठीक है, इतना बड़ा होता है मतलब मैं बता नहीं सकता कितना बड़ा होता है, बहुत बढ़िया, ठीक है। तो पहली चीज़, पहले हम ना आपको लॉजिकली पहले बात करते हैं, जो चीज़ें आप पहले से देख कर आते हैं फिर उनको मैं टॉपिक से साथ जोड़ देता हूँ। तो पहला एक लॉजिक क्लियर है सर, बहुत बड़ा होता है, ठीक है, पहली चीज़ बहुत बढ़िया, ठीक है। दूसरा बताओ कहाँ होते हैं, कितनी हाइट होती है? सर बहुत ऊपर होते हैं, ठीक है, दूसरा बहुत ऊपर हो गया, ठीक है। और ये बताओ उनकी जो फैन होती है कितनी स्पीड से घूमती है? सर बहुत स्लो घूमती है, यानी हर जगह पे बहुत बहुत और बहुत मिलता है, ठीक है। तो इसका मतलब कि सर विंड टरबाइन जो होता है सर बहुत बड़ा होता है। सर विंड टरबाइन की हाइट कितनी होती है? सर अच्छी खासी होती है, बहुत हाइट होती है, अच्छा बहुत बढ़िया। और इसकी स्पीड क्या होती है? सर बहुत धीरे होती है, ठीक है। तो हर जगह में कहीं ना कहीं बहुत बहुत और बहुत आ रहा है, किसी भी तरीके से मैंने जोड़ने की कोशिश की। अगर अब इन तीनों चीज़ों को समझते हैं तो अब अब आगे बढ़ते हैं, यानी विंड टरबाइन जो होता है उसकी एक अच्छी हाइट रखी जाती है। दूसरा, विंड टरबाइन जो होते हैं उनकी फैंस काफ़ी बड़ी साइज़ की होती है, इसलिए बहुत तेज़ी से वो नहीं घूम सकते, वो स्लो घूमते हैं, ठीक है। ये दूसरी चीज़ आपको हो गई, तो ये चीज़ें आप थोड़ा ध्यान रखेंगे, ठीक है। अब आइए आगे बढ़ते हैं। अच्छा एक बात और बताओ, जनरली विंड टरबाइन सब कहाँ लगाओगे? ऑफकोर्स जहां पर विंड की गति तीव्र होगी, जहां पर विंड की स्पीड ज़्यादा होगी। Okay, wherever the wind speed will be good guys, in that area we will use the wind turbines. कहीं भी थोड़ी ना लगा सकते हो। कभी दिल्ली में विंड टरबाइन देखा है?
ओके, दिल्ली जहाँ मेरा कर्म भूमि है, ओके, गोरखपुर जहाँ का मैं रहने वाला हूँ, I never have seen a single wind turbine in Gorakhpur UP, जहाँ मेरे एक इंस्टीट्यूशन है जहाँ मैं फेस टू फेस क्लासेस भी लेता हूँ। मैंने कभी भी नहीं देखा दोस्त, कभी नहीं देखा, not even the single wind turbines. तो ये भी आपको स्पेसिफाई हो गया सर, किसी ना किसी स्पेसिफिक एरिया में ही विंड टर्बाइंस लगते हैं। It's not like that कि कहीं भी विंड टर्बाइंस लगा रहे हैं। तो wind turbines we are using in certain areas. अब कहां पर सर्टेन एरियाज होना चाहिए? जहां पर विंड की स्पीड, जहां पर विंड की स्पीड अच्छी हो। अब कितनी होनी चाहिए वो मैं आपको बताता हूं, ठीक है। तो चलिए, आपको बहुत सारे बैकग्राउंड्स हो गए। अब क्या हो गए, बहुत सारे बैकग्राउंड्स आपको पता चल गए। अब इन्हीं बैकग्राउंड्स के बेस पे हम लोग बात करते हैं। Okay, let us start. पहली चीज, ये एक छोटा सा फोटोग्राफ्स लाया हूं मैं, बहुत ही प्यारा सा है ना, बादलों में कहीं है ना दूर, ये देखो छोटे छोटे प्लांट्स दिख रहे हैं और कहीं है ना विंड टर्बाइंस चल रहे हैं। तो विंड टर्बाइंस, इससे आपको एक आइडिया लग रहा होगा, काफ़ी हाइट होती है, तो वन पार्ट, इनमें फैंस लगे होते हैं। और एक बात बताऊँ, ये जो फैंस होते हैं ना, ये जो फैंस होते हैं एक्चुअल में इन्हीं को विंड टर्बाइंस कहते हैं। तो wind energy जनरेशन के लिए एक्चुअल में हमें क्या चाहिए? विंड टर्बाइंस चाहिए। ओके, यही विंड टर्बाइंस है जो आप देख रहे हैं। ओके, विंड टर्बाइंस चाहिए। दूसरी चीज एक बात और बताता हूँ, जानते हो ये जो विंड टर्बाइंस होते हैं ना, विंड टर्बाइंस, उनका एक स्पेसिफिक शेप होता है और वो शेप बड़ा मैटर करता है। अगर थोड़ी भी हवा आती है ना तो शेप का शेप मतलब उसी, उसी को एक टेक्निकल भाषा में कहते हैं एरोडायनेमिक शेप, यानी एयर स्पेसिफिक शेप। इस तरीके से होता है कि जैसी विंड की स्पीड आती है दे स्टार्ट टू मूव, इसीलिए इसको एक नाम यूज किया जाता है एरोडायनेमिक शेप। ओके, तो एक स्पेसिफिक शेप होता है, उसको कहते हैं एरोडायनेमिक शेप। दूसरी बात, ओके, और एरोडायनेमिक शेप इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन को और ज़्यादा एनहांसमेंट करता है। अगर शेप उस तरीके से ना हो दोस्त, इससे क्या होता है, थोड़ी सी भी विंड की स्पीड अगर अच्छी आ जाती है, जितनी मिनिमम विंड स्पीड में विंड टर्बाइन घूमता है तो विंड टर्बाइन का मूवमेंट शुरू हो जाता है। सो, दो चीज़ समझ में आई, एक तो समझ में आया कि विंड टर्बाइन जिसको यूज़ करते हैं, और दूसरा आपको समझ में विंड टर्बाइन का शेप बड़ा मैटर करता है। ओके, तो ये ठीक ऐसा मैं कह सकता हूँ कि विंड टर्बाइन एक साइंटिफिकली शेप होता है, एरोडायनेमिक शेप। टेक्निकली, टेक्निकल भाषा में से क्या बोलते हैं, एरोडायनेमिक शेप। याद रखिएगा, जब भी आप कोई भी आंसर लिखते हैं तो हर क्वेश्चन के अपने कीवर्ड्स होते हैं। हर, हर क्वेश्चन नहीं, हर सब्जेक्ट की बात करते हैं ना, हर सब्जेक्ट के अपने कीवर्ड्स होते हैं। साइंस के अपने कीवर्ड्स होते हैं, पॉलिटी के अपने कीवर्ड्स होते हैं, इकोनॉमी के अपने कीवर्ड्स होते हैं, सोशोलॉजी के अपने कीवर्ड्स होते हैं। आपको उन कीवर्ड्स के साथ आंसर्स लिखने चाहिए। And here in this case that answer will be very very useful for everyone. Okay, आइए, तो ये that is the second one. अब आपको लिए चलते हैं इसकी हाइट पर। जनरली मिनिमम जो हाइट डिसाइड की गई है ऑफिशियली जो सुनने में आता है वो 100 फीट की हाइट होनी चाहिए। From the ground at least 100 feet, जिसमें आप 30 मीटर, मैं इसके ऊपर की बात कर रहा हूं, उससे नीचे की बात क्यों? क्योंकि ऐसे एरियाज होते हैं जहां विंड की स्पीड ज्यादा मिलती है और डिस्टर्बेंसेस कम होते हैं। Those winds are blowing, the disturbances are very less. इस और तीसरी चीज क्या होती है, शेप उसका एरोडायनेमिक होता ही है, और उस एरोडायनेमिक शेप की वजह से क्या होता है, उनमें मूवमेंट हो जाता है।
ओके, उनमें मूवमेंट्स हो जाता है, ठीक है। अब कैसे ये काम करता है, क्या होता है, उस पर मैं आपको लिए चलता हूँ, क्योंकि आप सबने जब फैन देखा होगा तो फैन बहुत स्लो स्पीड से आपने घूमते देखा होगा, ओके, लेकिन कम स्पीड से तो इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन हो ही नहीं सकती, है ना। तो उसमें अंदर क्या किया जाता है, क्या सिस्टम होता है, मैं आपको लिए चलता हूँ, धीरे धीरे समझ जाएंगे। देखिए एक्चुअल में क्या होता है, जो विंड टर्बाइंस होते हैं वो स्लो मूव करते हैं। ओके, मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, जो विंड टर्बाइंस होते हैं वो बहुत स्लो मूव करते हैं। ओके, जो विंड टर्बाइंस होते हैं बहुत स्लो मूव करते हैं, लेकिन उन्हीं विंड टर्बाइंस में कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ें बनाई जाती हैं जिसकी वजह से उसकी स्पीड काफ़ी फास्ट हो जाती है। कहीं ना कहीं उस पूरे सिस्टम में कुछ ऐसा किया जाता है जिससे उसकी स्पीड काफ़ी फास्ट हो जाती है। मैं आपको एक काम करता हूँ, एक पिक्चर दिखाने की कोशिश करता हूँ और इस पिक्चर के थ्रू मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि एक्चुअल में wind turbines, okay, wind turbines में अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं, किस तरीके से पूरा सिस्टम काम करता है। आपको लिए चलता हूँ, बहुत ही इंटरेस्टिंग है। ओके, आपकी चीज़ें और ज़्यादा मज़ेदार होंगी। ओके, जब आप चीज़ों को धीरे-धीरे और समझेंगे। देखो होता क्या, मैं आपको बताऊं, ये एक सैफ्ट है, समझो ये जरा एक सैफ्ट है। सैफ्ट मतलब वही जो लोहे की जो भी मान लीजिए जैसे रॉड जिसे फैंस जुड़े होते हैं। आपने इस सैफ्ट से क्या किया, इससे आपने फैंस को जोड़ दिया ना, ये फैंस लगे हुए, ये फैंस लगे हुए हैं, फैंस लगे, सबको पता है। ये जो, ये जो, ये जो फैंस हैं ये काफ़ी बड़े साइज़ के होते हैं, फैन लगा दिया मैंने। इसको मैंने बोला सैफ्ट। सैफ्ट कौन सा सैफ्ट बोला मैंने, आगे वाला सैफ्ट बोला, फ्रंट साइड वाला सैफ्ट। अब जैसे ही टरबाइन घूमेगा, व्हाट विल कम देयर, ये सैफ्ट घूमेगा। अब ये विंड टरबाइन तो बहुत धीरे घूमता है, विंड टरबाइन बहुत घूम, धीरे घूमता है, और बहुत धीरे घूमने से इसका सैफ्ट भी स्लो घूमता है, तो ये सैफ्ट कैसे घूमता है, स्लो मूवमेंट होता है। ये सैफ्ट कैसे होता है, स्लो मूवमेंट होता है। आप एक काम करो, इसमें पीछे ना, पीछे है ना, एक दूसरे सैफ्ट से इसको जोड़ दो। पीछे की तरफ एक मैंने एक और सैफ्ट लगा दिया, देखना। और बीच में क्या किया, आगे वाले सैफ्ट और पीछे वाले सैफ्ट के बीच में यहां पर I have use one gear box. क्या यूज कर लिया मैंने, गियर बॉक्स लगा दिया। मैंने क्या यूज कर लिया, गियर बॉक्स लगा दिया, है ना, गियर बॉक्स लगा दिया। गियर बॉक्स क्या होता है, गियर बॉक्स वही होता है जो गियर होता है। <laughs> समझाता हूँ, समझाता हूँ, कोई लॉजिक ही नहीं है। गियर बॉक्स वही होता है, उसमें गियर होता है। अच्छा एक बात बताओ, जब हम बाइक, बाइसिकल से चलते हैं, बाइसिकल है ना, यानी साइकिल, तो क्या जब एक बार पैडल मारते हो, तो जब एक बार पैडल मारते हो तो पहिया कितनी बार चलता है, व्हील एक बार। Good, very good, very intelligent. तो सीधी बात, जब हम एक बार पैडल मारते हैं तो एक बार पैडल का मतलब व्हील एक बार चल गया, ठीक, एक बार घूम गया। अगर हम उसमें गियर लगा दें तो अब एक बार पैडल मारे तो पहिया कई बार चल गया। ये क्यों हुआ दोस्त? Because of gear. Exactly, exactly ऐसा ही। अगर मान लो यहां हमने गियर बॉक्स लगा दिया, अगर ये सैफ्ट एक बार घूमा, पता है यहां ऐसे ऐसे गियर बॉक्स होते हैं जो बैक वाले सेफ्ट को 90 टाइम्स घुमा देते हैं। और यहां तक कि आपको सुनने का मिलेगा फ्रंट वाले और बैक वाले के बीच का रेशियो वन इज टू नाइंटी तक देखा जा सकता है। अब आप ही सोच रहे हो तो कमाल की बात हो गई सर, वन आगे वाला और पीछे वाला 90, यस। और जानते हैं इसकी क्यों जरूरत है?
जब तक हमें, जब तक हमें स्पीड नहीं बढ़ेगी, जब तक हमें स्पीड नहीं मिलेगी, ओके, तब तक क्या होगा, टरबाइन नहीं घूमेगा, टरबाइन नहीं घूमेगा। और जब टरबाइन घूमने लगेगा, ओके, तो टरबाइन के घूमने का मतलब होता है, यहां पर फिजिक्स में कहते हैं मैकेनिकल एनर्जी जनरेट हो गई है, यहां मैकेनिकल एनर्जी जनरेट हो गई है। सीधा कह लो पंखा, जब पंखा तेजी से चलेगा, पीछे वाला जो शाफ्ट से जुड़ा हुआ है, ये आगे वाला तो स्लो चल रहा है, लेकिन पीछे गियर बॉक्स से बहुत तेजी से घूम रहा है, और बहुत तेजी से घूमने से वहां से टरबाइन बहुत तेजी से मूव करेगा, और टरबाइन बहुत तेजी से मूव करेगा तो उसे कौन सी एनर्जी बोलते हैं, मैकेनिकल एनर्जी, मैकेनिकल एनर्जी। और पता है एक इंस्ट्रूमेंट होता है जिसका नाम है डायनेमो। क्या होता है दोस्त, डायनेमो। अक्सर ये क्वेश्चन स्टेट पीसीएस में आज भी आता रहता है, जो क्या करता है, मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट कर देता है किसमें, डायनेमो या आप जनरेटर भी कर लो, है ना। ये क्या करता है, मैकेनिकल एनर्जी को कन्वर्ट करता है किसमें, इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। ये हो जाता है इलेक्ट्रिकल एनर्जी। और कह लो फाइनली दोस्त, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो जाती है, और ये जाकर आप किसी बैटरी वैटरी में जाके स्टोर कर लो, जब लाइट वाइट नहीं रहेगी तो जला लेना। शायद इस बोर्ड पे आने का जो फायदा था आपको मिल गया होगा। इस बोर्ड पे आने का फायदा यही था, मैं आपको ये समझाना चाह रहा था कि ये जो, ये जो विंड टर्बाइन है जो घूम रहा है, इससे जो शाफ्ट लगाओ बहुत स्लो घूमता है, और पता है ये बहुत तेज घूम भी नहीं सकता। क्यों? बहुत हैवी होता है ना, ओके, और बहुत जोर से घूमेगा तो बहुत ज़्यादा साउंड भी होता है। सुनने में आता है इसमें कई बार बर्ड्स वर्ड्स भी मर जाती हैं, इससे कुछ नेगेटिव्स भी बोले जाते हैं। But overall what is the wind turbine, how the wind turbines are working, यहाँ पे कहीं ना कहीं गियर बॉक्स को ध्यान रखना दोस्त, आपके सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएंगे। अब इसको मैं और बेहतर तरीके से समझाने की कोशिश करता हूँ। इस पिक्चर में आ जाओ जो मैं आपको समझा रहा था। मैंने अभी आपको बोला, मैंने अभी आपको बोला कि एक्चुअल में जो स्पीड ऑफ रोटेशन होता है, ठीक है, वो काफी कम होता है फ्रंट वाला, लेकिन गियर बॉक्स की वजह से उसकी स्पीड कई गुना ज्यादा बढ़ जाती है, और यहां तक कि अप टू वन is to ninety तक भी पहुंच सकता है। यह जरूरी नहीं कि मैंने वन इज टू नाइंटी लिखा तो वन इज टू नाइंटी ही पहुंचेगा। Okay, it can be enhanced just like gear box. अच्छी क्वालिटी का गियर बॉक्स है तो it will go up to more level, और जितना तेज से घूमेगा उस पर कौन सी, एक बात बताओ, अगर कोई पंखा घूम रहा है तो उसको कौन सी एनर्जी बोलोगे, मैकेनिकल एनर्जी। ओके, और टरबाइन, टरबाइन घूम रहा है ऑटोमेटिक, वो अपने आप स्पीड गियर बॉक्स बढ़ा देता है, तो वो एक टरबाइन की तरह बिहेव करता है, टरबाइन की तरह बिहेव करता है तो उसी को फिजिक्स में कहते हैं मैकेनिकल एनर्जी। किसी भी टरबाइन का घूमना कौन सी एनर्जी कहलाती है, फिजिक्स में मैकेनिकल एनर्जी कहलाती है। और मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करने के लिए कौन से इंस्ट्रूमेंट का यूज करते हैं, डायनामो, जनरेटर, जो भी बोलिए, और वो उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट कर देता है, और वही इलेक्ट्रिकल एनर्जी आप ले जाकर किसी बैटरी में स्टोर करके वहां पे इकट्ठा कर देते हैं। कल को लाइट चाहिए, उसी बैटरी वाले पावर से आप इलेक्ट्रिसिटी ले लीजिए। बहुत ही बच्चों की तरह बहुत ही सिंपल तरीके से समझाने की कोशिश कर रहा हूं।
और इस हिसाब से वहां तक ले जाने की कोशिश कर रहा हूं जिससे people can your answer, you can tick your answer. Okay, और फैक्ट्स ही नहीं, कंसेप्ट भी समझेंगे। इस टॉपिक में फैक्ट्स भी हैं, इस टॉपिक में कंसेप्ट्स भी हैं, टेक्नोलॉजी भी है, इन्वायरमेंट भी है, और प्लस हमारा फ्यूचर भी है renewable energy का। अब आइए कुछ फैक्चुअल डेटा आपको लिए चलते हैं। विंड टर्बाइन के मूवमेंट के लिए ऑफिशियली कौन सी स्पीड को बोला गया? That is a wind best wind speed for the wind turbine movement and power generation is 8 kilometre per hour, जिसको आप लगभग लगभग 2 मीटर पर सेकंड बोल सकते हैं। ये मिनिमम स्पीड है दोस्त, और मैक्सिमम स्पीड जहां तक पावर जनरेशन हो सकता है ऑफिशियली जो बोला गया around up to 54 kilometre per hour. तो सर यानी विंड जनरेशन के लिए जो विंड टर्बाइन की मूवमेंट है उसका भी एक रेंज होता है, डेफिनेटली 8 किलोमीटर पर आवर से लेकर 36 to 54 up to maximum is there, up to that wind turbine can be use for the for the electricity generation. अब बात होती है इंडिया में क्या है भाई, इंडिया में एवरेज विंड स्पीड कितनी है? इंडिया में एवरेज फिलहाल अच्छी है 10 to 12 kilometre per hour, 10 to 12 kilometre per hour. अच्छा मुझे एक बात बताओ, सोचो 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 सोचो, मेरे साथ सोचो, मेरे साथ सोचो, विंड टर्बाइन की हाइट कितनी होती है? सर बहुत होती है। अच्छा बहुत बढ़िया, वेरी इंटेलिजेंट स्टूडेंट। अच्छा कितनी होती है सर? अभी आपने बोला 30 मीटर के ऊपर, वाओ बहुत बढ़िया, आपको याद है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, अच्छा बहुत अच्छा। आ, ये बताओ कि विंड का डायरेक्शन हमेशा फिक्स होता है क्या? मतलब हवा अगर इधर से आ रही है हमेशा इधर ही से आती है? अरे नहीं सर, गाँवों में तो हम लोग को बोला जाता है इधर से आ रही है वेस्टर्न आ रही है, इधर से ईस्टर्न से आ रही है, इधर से वो आ रही है। तो सर ये विंड तो हमेशा दिन में 3 बार बदल सकती है सर। जैसे मैं कह रहा हूं सोचो, ठीक है सर, ये बात तो है जो आप कह रहे हो, विंड जो है दिन में भी 3 बार घूम जाती है सर इस डायरेक्शन। ये बताओ विंड टर्बाइन का क्या किया जाए, एक ही डायरेक्शन में छोड़ दिया जाए उसको? आपके दिमाग लग रहा होगा नहीं नहीं सर, विंड टर्बाइन को किधर किया जाए? विंड टर्बाइन में कुछ ऐसा किया जाए कि जिधर की तरफ से विंड आ रहा हो, अगर मान लो विंड इधर से आ रहा है तो विंड टर्बाइन इधर, डायरेक्शन इधर, ताकि मैक्सिमम विंड की स्पीड इसको रिसीव हो। और अगर विंड की डायरेक्शन इधर से हो गई तो, तो इस टर्बाइन को प्रभु इधर की तरफ घुमाना पड़ेगा। आप नहीं घुमाते, कभी देखा क्या विंड टर्बाइन के जब बंदा लेके खड़ा रहता है डंडा लेके कि जब आएगा तो डंडा खट खोट के उधर करेगा? नहीं, कभी नहीं। इसके लिए एक सेंसर्स होते हैं। <laughs> पूरी कहानी इसके सेंसर्स की है, और उस सेंसर्स को कहते हैं दोस्त विंड वेन। विंड वेन या कह लो एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है, एक ऐसा सेंसर होता है दोस्त, identify every moment of time about the wind directions, about wind directions, wind direction. In videos को शेयर जरूर करना बच्चों को, जो हवा हवा में wind energy पढ़ते हैं ना, अब सही सही से wind energy पढ़ेंगे। और ये जो एमपी एमपी वाले बच्चे हैं ना, वो मेंस में ये क्वेश्चन पेपर आते हैं, उनको ये दे देना, उनको दे देना, बड़ा फायदा होने वाला है उनको, सबको शेयर कर देना।
ओके, सबको शेयर करना। अभी मैंने एक बात सुनी, जानते हो क्या मैंने बात सुनी कि मैंने कहा ये बताओ कि यार मैं अनअकैडमी बैग पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, तो, तो लोगों को ज़्यादा पता नहीं है क्या, तो जानते हो बच्चे क्या कह रहे हैं, है ना, बच्चों के वो बचपना वाली बात जरा सुना, है ना, कह रहा है एक बच्चा मुझसे कह रहा है, ठीक है, प्लस में मैं क्लास ले रहा था, उसने बोला कि सर एक्चुअल में जानते हो क्या होता है कि सर हम ना किसी को बताते ही नहीं है। मैंने कहा क्यों नहीं बताते हो? सर अगर मैं बता लूंगा तो बगल वाला निकल जाएगा ना। बताओ आप लोग मतलब कितनी गंदी सोच वाले हो। अब ये अच्छी सोच है कि गंदी सोच है, आप कंपटीशंस को अच्छे लेवल पे जाने नहीं देते हो, क्योंकि आप में से कुछ बच्चों की मेंटेलिटी ये है अगर बगल वाले को ये नॉलेज हो जाएगा तो वो सेलेक्ट हो जाएगा। गलत है आप, डार्विन की बात आप नहीं समझ रहे हैं। डार्विन ने कहा था स्ट्रगल फॉर एग्जिस्टेंस। ओके, आप लड़ाई लड़ने जा रहे हैं, किसी का हथियार ही छीन ले रहे हैं, तो कैसे पता चलेगा आप कितने बड़े योद्धा हैं? तो समझिए, उसको भी आने दीजिए, उनको भी वीडियो शेयर कीजिए, उनको भी पढ़ने दीजिए, एक हेल्दी कंपटीशन होने दीजिए, क्योंकि जितना ज़्यादा अच्छा कंपटीशन होगा देश को उतना अच्छा आईएएस ऑफिसर बनेगा, मिलेगा। डार्विन को क्यों गलत ठहरा रहे हैं आप? डार्विन ने जो बात बोली डार्विन चले गए, लेकिन डार्विन की बातें आज भी लोग पॉलिटी में, अलग-अलग सोशियोलॉजी में, अलग-अलग सब्जेक्ट्स में लेते हैं। आइए प्रभु, मेरे ख्याल से विंड वेन मैंने आपको बहुत ही बढ़िया से समझा दिया है और आगे बढ़ते हैं। इधर आइए, ये मैं ले आया आपको रियल पिक्चर में, हट जाता हूं, बढ़िया से आप देख लो, बढ़िया से आप देख लो, ये पूरा स्ट्रक्चर आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा, कुछ बोलने की जरूरत ही नहीं है। आ, मेरी एक छोटी सी बुक आती है, पब्लिश होती है मैग्रा हिल से, आ, वहीं पे मैंने पिक्चर ड्रा किया था और उसी फिगर 3.2 को मैं क्रॉप करके आपको दिखा रहा हूं। ये वही मैग्रा हिल के बुक है जो फिफ्थ एडिशन के बुक आपको मिल जाएगी मार्केट में, है ना, Dr. Ravi Agrahari के नाम से। आ, वही रवि अग्रहरी जिसकी आप किताबें पढ़ते हैं, वही रवि अग्रहरी की किताब से, है ना, ये है। सो, ये हो गया ब्लेड, ये हो गया शाफ्ट, ये हो गया लो स्पीड, पीछे हो गया गियर बॉक्स, उसके पीछे हो गया हाई स्पीड, और ये हो गया पीछे जनरेटर डायनेमो, और हो गई इलेक्ट्रिसिटी, और ये जाकर नीचे करके ही बैटरी को चार्ज। अब ये आपने अगल बगल सप्लाई कर दी। बहुत ही सिंपल तरीके से ये सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी, ऐसा मैं सोच रहा हूं। आप क्या सोचते हैं भैया, तो आप ही जानते होंगे। फिलहाल मैंने अपनी कोशिश की। अब आपको कुछ फैक्ट्स की तरफ लिए चलता हूं। 1986, that is the beginning in India, specially for wind energy generations. अब wind energy generations में एक्चुअल में जो सबसे पहले wind energy जनरेशन जो प्लांट सेटअप किए जाते हैं वो यहां सेटअप किए जाते हैं। पहला विंड फार्म्स जो सेटअप किया जाता है वो कुछ कोस्टल एरियाज में है, महाराष्ट्र, गुजरात, तमिलनाडु। अब एक बात आप मुझे बताओ, कोस्टल एरियाज में क्यों सेटअप किए गए? कॉमन सेंस है, इस तरह कोस्टल एरियाज में विंड की स्पीड बहुत तीव्र होती है। आप इसे जितने भी स्टूडेंट्स अगर कभी कोस्टल एरियाज पे गए हो घूमने, तो सिर्फ समुंदर में गोता मत लगाइए, जरा ध्यान दीजिए वहाँ के अगल बगल का इन्वायरमेंट क्या है। तो सर आई अंडरस्टूड सर, वहाँ पे हाथ ऐसे कर लेते हैं और सर लगता है wow what a beautiful wind speed is coming sir, sir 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 हवा चलती है सर, बड़ा मज़ा आता है सर। आपको तो मज़ा आता ही है, you are going there for fun. But वहीं पर आपको बताऊं, विंड टर्बाइन को भी मजा आ जाता है, वो भी बढ़िया से घूम लेता है, और वही बढ़िया से घूम लेता है तो उसका शाफ्ट घूम जाता है और पीछे डायन, उसको पीछे गियर बॉक्स को ज़्यादा मेहनत नहीं होती करनी पड़ती है, और पीछे उसकी स्पीड बहुत बढ़ा लेता है और टर्बाइन बहुत तगड़ा घूम जाता है। और ऐसा क्यों होता है? ज्योग्राफी में आपने पढ़ा होगा प्रेशर डिफरेंस। ज्योग्राफी में कॉन्सेप्ट आता है प्रेशर डिफरेंस। ओके, वहां पर क्या होता है, लैंड जो होता है वो काफ़ी गर्म होता है जब सनलाइट आती है, और ओशन का पानी जो होता है वो ठंडा होता है, क्योंकि सन की लाइट कितनी भी पानी पे पड़ जाए पानी गर्म होगा नहीं इन कंपैरिजन टू लैंड। और जहां पर गर्मी ज्यादा होगी वहां पर क्या होगा, हवा, हवा गर्म होकर हल्की होगी और हवा ऊपर उठ जाएगी। तो लैंड पे गर्मी पड़ने पे हवा ऊपर ऊपर उठ जाती है, और ओशन में क्या होता है, हवा जो होगी तो नीचे ही रहती है, क्योंकि वहां पानी है, पानी जो होता है ज्यादा गर्म होता नहीं, तो हवा हल्की होती नहीं, ऊपर उठती नहीं, तो हवा नीचे ही रहती है। तो इधर ओशन की तरफ हवा नीचे है तो दबाव ज्यादा होता है, हाई प्रेशर, और इधर, इधर लैंड की तरफ दबाव ऊपर हो जाता है तो यहाँ नीचे की तरफ प्रेशर कम हो जाता है कि हवा ऊपर चली जाती है। तो हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ विंड मूव करता है और विंड की स्पीड बहुत तेज होती है, दिन के समय तो और तेज होती है। सो this is, और इंडिया में क्या है सर, इंडिया में तो अच्छा खासा वेस्टर्न कोस्ट मिल जाता है, ईस्टर्न कोस्ट मिल जाता है, तो कोस्टल एरियाज में यू विल गेट इट। और इसीलिए कहता हूं, ठीक है, सब पहली बार जो विंड फार्म्स हैं वो सब यहीं लगाए गए जहां पे, जहां पे कोस्टल एरियाज हैं, जहां पे विंड के मूवमेंट अच्छे खासे हो सकते हैं। That you can see here. Maharashtra, Maharashtra में भी किस एरिया में, रत्नागिरी। गुजरात में भी कहां, ओखा। तमिलनाडु में कहां, तूतीकोरिन। इन एरियाज में सबसे पहले विंड टर्बाइन लगाए गए। और टोटल कैपेसिटी कितनी थी, हाईली, हार्डली 55 किलोवाट्स। बट सबसे ज्यादा wind energy generation where is going to happen in India, Tamil Nadu. अभी 3 साल पहले क्वेश्चन राजस्थान ने पूछा था, किस स्टेट, यहां पे मैं दो चीजें बोलूंगा तमिलनाडु के बारे में। पहला, Tamil Nadu is that state where have a maximum wind energy generation, those are going to be happen, आज हो रहा है, and where have also maximum capacity for the wind energy generation in the coming future. तो सर आप ये कहना चाह रहे हैं आज भी सबसे ज्यादा wind, wind energy generation Tamil Nadu में है, और पोटेंशियल वाइज भी सबसे ज्यादा पोटेंशियल अगर किसी स्टेट में है तो that is also Tamil Nadu. Exactly. तो ध्यान रखिएगा दोनों केसेस में तमिलनाडु है। और पता है पूरे इंडिया में, देखो मेरे एक्सप्रेशन से समझो, एक्सप्रेशन, एक्सप्रेशन भाव को बताता है। पूरे इंडिया में जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन है wind energy से, उसका लगभग 29%, कहीं लिखा होगा देखो 29% पूरा का पूरा सिर्फ तमिलनाडु से है, सिर्फ तमिलनाडु से।
ठीक है, और सुनिएगा, तमिलनाडु के बाद कौन? तमिलनाडु के बाद जो अदर स्टेट्स आते हैं, सेकंड थर्ड ये मैंने लिख दिया है, महाराष्ट्र, राजस्थान, गुजरात, कर्नाटका, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, बहुत है भाई, हमें जाके पूरे स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज नहीं रटने हैं। हो गया तीन चार ना, काम हो गया। ये चीज़ें अब आपको हम लिए चलते हैं कि सर ये तो रहे, आपने मैकेनिज्म्स बता दिए सर, आपने थोड़ा डेटा वेटा बता दिए सर, अब इसका फ्यूचर बता दो सर। क्यों नहीं भाई, क्यों नहीं? फ्यूचर के केस में तो मैंने शुरुआत में ही आपको पूरी भूमिका बना दी थी, पूरा इंट्रोडक्शन ही आपको दे दिया था। wind energy है मैक्सिमम पोटेंशियल, अच्छा खासा पोटेंशियल है। और आपको बताऊं, जब renewable energy की बात होती है तो सोलर एनर्जी के बाद हम दूसरे लेवल पर इसी की बात करते हैं, wind energy जनरेशन में। आपको पता है जब 2015 में, ये देखो स्क्रीन पर लिखा हुआ, 2015 में जब एमएनआरई ने, एमएनआरई क्या है आपको पता होगा, ministry of new and renewable energy. क्या है एमएनआरई? एमएनआरई है ministry of new and renewable energy, ministry of new and renewable energy. ये भारत में renewable energy के लिए क्या करता है? इन्वेस्ट करता है, उसके लिए डिफरेंट तरह के आर एन डी कराता है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ करने की कोशिश करता है। ये MNRE, ministry of new and renewable energy 2015, कहाँ है 2015? 2015 में एक टारगेट बनाता है, एक लक्ष्य बनाता है। और इसमें लक्ष्य ये होता है दोस्त कि 2022 तक, है ना, total 175 gigawatt power generation India में renewable energy से करेंगे, renewable energy में करेंगे। और इस 175 गीगावाट में आपको बताऊं, जिसमें से 100 गीगावाट का जो टारगेट होता है वो होता है सोलर एनर्जी का, 60 गीगावाट जो होता है वो होता है wind energy का। 60 गीगावाट का मतलब होता है 60,000 मेगावाट। यही आपके सामने लिखा हुआ है। अब आप बोलोगे सर 2022 चल रहा है तो क्या ये टारगेट अचीव हुआ है? बिल्कुल हुआ है, कौन कहता नहीं हुआ है, बिल्कुल हम पहुंच गए हैं। ओके, लगभग लगभग पहुंच चुके हैं हम। और अब कहोगे सर अब आगे क्या करेंगे, आगे क्या करेंगे? आपने अगर ग्लासगो का समिट सुना होगा, ग्लासगो सम्मेलन की बातें सुनी होंगी, मोदी जी ने अपने, हमने, हमारे प्राइम मिनिस्टर, प्राइम मिनिस्टर ने खुद बोला है कि अब हम renewable energy को जो है आगे 2030 तक देखेगा, इसी, इसी, इसी दो हज़ार, दो हज़ार बाईस में पूरे, या सॉरी, इसी 2022 में पूरा, पूरा का पूरा जो हम 175 गीगावाट की बात कर रहे हैं, इसको हम 500 गीगावाट तक ले जाएंगे। अब इस 500 गीगावाट में अगर 175 गीगावाट में 60 गीगावाट अगर wind energy है तो क्या 500 गीगावाट में wind energy नहीं बढ़ेगा? और बढ़ाने जा रहे हैं। कितना बढ़ाने वाले हैं? रुक जाइए, फरवरी मार्च में जो इकोनॉमिक सर्वे आएगा चेक कर लेंगे। डेटा आ गया है 500 गीगावाट। आपसे ज्यादा बेसब्री से मैं वेट कर रहा हूं इकोनॉमिक सर्वे में, सर्वे में इसके, इसके डेटा को अपडेट करने के लिए। Everybody clear? Everybody clear with all the concepts? Definitely you should be clear. तो ये आपके टारगेट्स, और ये क्यों जरूरी है? क्योंकि इंटरनेशनल लेवल पे प्रेशर है। मैंने शुरुआत में आपको बोला था जीरो एमिशन की तरफ जाना है, है ना, कार्बन न्यूट्रल की तरफ जाना है। ओके, और उसके लिए हमें कहीं ना कहीं दूसरे ऐसे ऑप्शंस की ज़रूरत होगी जो इन जो कोयले वेले की कोयले वेले की जो बर्निंग होती है कोई इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए उसको कम करे। और यहाँ पर renewable energy is one of the options, the best option. और वहाँ पे wind energy का भी अच्छा खासा स्कोप है और इंडिया में तो अच्छा खासा पोटेंशियल है क्योंकि हमारे यहाँ तो डोमिनेटिंग कोस्टल एरियाज हैं। Even hilly areas still have a good wind wind energy. Even जो बहुत रेगिस्तान वेगिस्तान के एरियाज होते हैं जैसे राजस्थान वगैरह, वहाँ भी काफ़ी गर्मी पड़ती है, वहाँ भी you will get the massive wind speeds. देखो ना जैसलमेर जैसलमेर के एरिया में आपको सोलर एनर्जी भी मिलेगा तो you will get the also in the Rajasthan wind turbine भी लगे हुए हैं, ऐसा नहीं है। So this was the entire discussion of wind energy. आपके प्रीलिम्स और मेंस के लिए जितने भी क्वेश्चंस हो सकते हैं, चाहे फैक्चुअल हो या कॉन्सेप्चुअल हो या टेक्निकल हो, all plans, all all discussion in the integrated manner I brought here, I brought here. Okay, so comment box में जरूर लिखिएगा कि जो मैंने आपको wind energy पढ़ाई है, how much people got the knowledge in this case. और आपको सारी चीज़ों को मैंने एक साथ जोड़ दिया है, जितने भी डायमेंशन wind energy से बन सकते हैं, कोई स्कीम या प्रोग्राम से, कोई टेक्निकल पार्ट्स, कोई फैक्चुअल डेटा, तो एवरीथिंग is there guys. अब हम आपको लास्ट में कुछ चीज़ें और बता देते हैं। अनअकैडमी पर जो जनरल स्टडीज़ के कोर्सेज हैं उनका इंट्रोडक्टरी ऑफर अभी चल रहा है। आप ये कोर्सेज ऑलरेडी बहुत ही कम फीस में है अभी, और यहाँ पर अगर कोर्सेज ज्वाइन करते हैं एक साल के लिए तो आपको अट्ठारह महीने के कोर्सेज पे मिलते हैं। Even additional ten percent extra discount भी आपको मिल जाएगा अगर आप मेरा कोड यूज़ करें। मेरा कोड है रवि upsc, मेरा कोड है Ravi UPSC. Ravi UPSC code में से आप टेन परसेंट जो भी फीस होगी आपकी, you can get extra. इस फीस में आपको सब कुछ मिलता है, सारा मटेरियल। सेकेंड फरवरी से नया बैच भी है और सारे के सारे टेस्ट सीरीज हैं, सब कुछ आपको एक ही जगह पे मिल जाता है। और ये जो मैंने आपको टीचर्स दिखाए थे, this all the teachers are available at one platforms. Thirtieth जनवरी को दिस इज द टेस्ट, और ये पूरा UPSC CSE Combat PYQ special है, जहां लास्ट ट्वेंटी ईयर्स के upsc के क्वेश्चन पेपर्स को लेकर आपके साथ टेस्ट सीरीज है, ऑर्गेनाइज हो रही है। ये ज़रूर दीजिएगा। 54 क्वेश्चन 60 मिनट्स आपको करना है थर्टीएथ जनवरी को 11 बजे। ये बहुत सारे आपके गैजेट्स भी हैं, that prizes you can get it. Okay, और इसको ज्वाइन करते समय रवि upsc कोड को यूज़ कीजिएगा। These are the many mega test series of many subjects, जो सब्जेक्ट आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। ओके, और इनके डिफरेंट डिफरेंट ट्यूटर्स या कह लो वेरीफाइंग एजुकेटर्स या एक्सपीरियंस फैकल्टीज, वो सब आपके साथ मिलने वाली हैं। जैसे मेरा भी एक कोर्स है ScienceTech का, जिसको लेकर मैं आपको वेडनेसडे को मिलता हूँ चार बजे, पंद्रह क्वेश्चन, पंद्रह minutes, both test are in, मतलब test are in both English and Hindi. So कहीं ना कहीं it is very important for your studies and preparations where you people stand here in this case.
These are all the verifying educators जिनके ऑप्शनल क्लासेस भी स्टार्ट हुई हैं, और अनअकैडमी पर एक ऑप्शनल चैनल भी लॉन्च हुआ है, डोंट मिस इट गाइस, इसे सब्सक्राइब कीजिएगा क्योंकि optional are more important, more and more important in your selections, क्योंकि आप कितने भी सिलेक्शन के बच्चों को देखोगे they are scoring more and more in the optional paper, so that you go and subscribe it. Uh, 2021 के क्वेश्चन पेपर भी यहाँ पे डिस्कस हुए हैं जो UPSC में मेंस में आए हुए हैं, so don't miss it, don't miss it. Uh, it's iconic subscription जो अनअकैडमी आपको देता है और ये बेस्ट है आपके लिए, even whenever you are going to join the course, ये वाला ही लेना। इसमें आपको ट्यूटर मिलता है, मेंटरशिप मिलती है, पूरी प्रिपरेशन होती है। अनअकैडमी पर आपको लोन फैसिलिटी भी दिया जाता है। During COVID, as I know and you people also know very well कि we many people are suffering with the financial crisis, financial crunch, इसीलिए आपको अनअकैडमी छोटे-छोटे आपके ऑफर्स देता रहता है, that will be beneficial to. यहाँ पे भी आपको 0% ई एम आई पर कोर्सेज मिल जाते हैं विद ऑल द फ्लेक्सिबिलिटीज आपके हिसाब से, ताकि आपकी पढ़ाई में किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो। अनअकैडमी पर प्लस और प्लस के साथ दोस्त आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन, दोनों ही दोनों सब्सक्रिप्शन हैं और इनको ज्वाइन करते समय there is many offers that many months, many whatever that you people want it. Okay, 6 month कोई भी कोर्स ज्वाइन करते हैं, extra 6 month you will get it, extra 6 month you will get it. And see one thing more guys, Ravi UPSC code मैंने आपको बोला जो अप्लाई कोड है वो आपको रवि UPSC यूज करना है। इनमें से कोई भी कोर्स आप लेते हैं एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट आपको मिलने वाला है। Uh, not only for general studies, even for optional courses, still, still Unacademy is providing you, okay, uh, even, uh, all the EMIs, and again, again Ravi UPSC will give you 10% discount. It's entire course है जो मेरा साइंस टेक एनवायरनमेंट का कोर्स है, अनअकैडमी के प्लस पे ऑलरेडी लॉन्च है, इसमें से काफ़ी क्लासेस चल रही हैं। Okay, don't miss these classes, the classes. Okay, and I'm also that faculties those are taking the classes in many institutions. The same classes already I'm even organized on the Plus platform. So stay tuned with me guys on the Plus platform and listen my science and tech and environment. And science, tech and environment have a very good role in your prelims examination. Even 30 to 35 questions are coming there. Easily you all people can solve 20 questions. As you people have reading my book from the long 5-6 years and highly selling book, highly popular book, highly successful book in UPSC segment. And the same teacher I'm taking your classes. So definitely the books and me, both integrated approach will be really very helpful to you to crack your examinations. It's my Telegram channel. That's I told all of you, go and subscribe it. The reason, the reason I told you, it is, it is very good for all of you guys in your preparations, क्योंकि यहाँ पे सारे वीडियोस के लिंक्स और सारे पीडीएफ मैं आपको शेयर करता हूँ। ये मेरा अनअकैडमी का प्रोफाइल है, यहाँ से आप, यहाँ से आप अनअकैडमी की मेरी क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर स्पेशल क्लासेस भी हैं पार्ट ऑफ द प्लस जो आपको फ्री में होती हैं, उसमें बायोलॉजी सेशन चल रहा है, मिस मत कीजिएगा, इसको फॉलो कर लीजिएगा। Uh, the new batch of Unacademy, even just for 2022, 2023, in Hindi, bilingual English, in all medium classes are going on that people can join here.
And this batch is going to start from 2nd February. And see guys, one thing more, all complete books and everything we are providing here. And जाते जाते दोस्त, don't forget to subscribe this channel, even go on the bell round and don't stop to miss this video to like and share. So thank you everyone. अगले वीडियो में आपके साथ फिर मुलाकात होगी और इस पीडीएफ को आप इस टेलीग्राम से जो मैंने आपको लिंक दिया वहाँ से आप सीधा ले लेना and save your time. So चलिए फिर अगले लेक्चर में आपके साथ फिर मुलाकात होती है with same pace with same energy. तब तक अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, खुश रहें, मस्त रहें और मुस्कुराते रहें। सो जय हिंद दोस्त, ऑल द बेस्ट।